दो आरोपियों को जमानत मिलने से अभिभावक नाराज हैं। स्कूल में चार साल की बच्ची के साथ डिजिटल रेप का आरोप है। सुमंत हमारे साथ इस वक्त जुड़े हैं। सुमंत, क्या जानकारी मिल रही है? ये प्रोटेस्ट, ये विरोध क्यों हो रहा है?
अब बिल्कुल देखिए रवि, सबसे पहले इस पूरे मामले में ताज़ा जो डेवलपमेंट है वो ये है कि जो एडीसीपी हैं noida पुलिस के, उनकी पहल पे अब फिलहाल सारे पेरेंट्स जो है वो बिल्डिंग के भीतर चले गए हैं। पिछले कई घंटों से कैम्ब्रिज स्कूल जो है noida सेक्टर 27 में, वहां पेरेंट्स आए थे और वो प्रिंसिपल से मिलना चाह रहे थे। चूंकि आज शेड्यूल्ड पेरेंट टीचर मीटिंग थी जिसे कैंसिल कर कर दिया गया था, इसको लेकर बेहद नाराज थे। लेकिन अब पुलिस की पहल पे ये जानकारी में सारे पेरेंट्स, मैं बता दूं कि स्कूल के भीतर जो है एक हॉल, वहां पे उन्हें भेजा गया और माना जा रहा है कि अब से थोड़ी देर में एडी noida पुलिस की पहल पे जो कैम्ब्रिज स्कूल के प्रिंसिपल हैं वो भी यहां पहुंचने वाली हैं और उसके बाद अब जो पेरेंट्स हैं और उनके बीच, प्रिंसिपल के बीच बैठक होगी। क्योंकि जिस तरह से चार अक्टूबर को यह घटना हुई, दस अक्टूबर को पेरेंट्स के संज्ञान में ये पूरा मामला आया, एफआईआर हुआ कि साढ़े तीन साल के साथ की बच्ची के साथ जो मोलेस्टेशन की घटना हुई, उसके बाद पेरेंट्स में बहुत आक्रोश और वो चाहते हैं कि प्रिंसिपल उनसे मिलें और ये बताएं कि ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए इस घटना के बाद कैम्ब्रिज एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या-क्या कदम उठाए और किस तरह से और बाकी एक्शन लिया जाएगा। इस मामले में मुख्य आरोपी की गिरफ्तारी हो चुकी है। इसके अलावा मैं बता दूं कि जो क्लास टीचर थी और जो एक स्कूल का एडमिनिस्ट्रेटर है, दो और लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। लेकिन इस सबके बीच पेरेंट्स में बड़ा आक्रोश है, क्योंकि इस घटना के बाद पेरेंट्स और स्कूल मैनेजमेंट के बीच अब तक कोई बातचीत नहीं हो पाई थी। तो ये पूरा मामला है। लेकिन अभी फिलहाल ताजा, अब, अब से थोड़ी देर पहले यहाँ बहुत नाराजगी थी, शोर शराबा था, लेकिन अब, अब से कुछ ही मिनट पहले जो तमाम पेरेंट्स हैं वो अब एक हॉल में चले गए हैं, प्रिंसिपल का इंतजार किया जा रहा है। noida पुलिस जो है एक तरह से कहें कि उसने मध्यस्थता की है कि जो, जो पेरेंट्स के जो कंसर्न है उसको सॉर्ट आउट किया जाए। फिलहाल जहां ये बैठक चल, बैठक होगी रवि, वहां से मीडिया को दूर रखा गया है। लेकिन आप देख सकते हैं कि बाहर सुरक्षा व्यवस्था बेहद कड़ी है, हर जगह पुलिस यहां पे बिल्कुल तैनात है। Noida police, city magistrate, ADCP, तमाम पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन के आला अधिकारी मौजूद हैं। और अब, अब से थोड़ी देर बाद किसी भी वक्त जो है इस स्कूल की प्रिंसिपल पहुंच सकती है और जो तमाम पिछले कई घंटों से जो पेरेंट्स यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे उन पेरेंट्स और अब प्रिंसिपल के बीच मीटिंग होगी, जिसमें माना जा रहा है कि इस घटना के बाद जो तमाम चिंताएं हैं पेरेंट्स की सिक्योरिटी को लेकर, बच्चों की सेफ्टी को लेकर, इन तमाम मसलों पे वो चाहते हैं कि स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से उन्हें पुख्ता भरोसा दिलाया जाए ताकि इस तरह की घटना दोबारा ना हो।
जी।
तो इसी कंसर्न को लेकर पिछले तीन घंटे से यहाँ पे ये सारा ये जो गेट है स्कूल का, वहां पे ये हाई वोल्टेज ड्रामा चल रहा था। लेकिन अब ये माना जा रहा है कि थोड़ी देर बाद ये बैठक शुरू होगी, सारे पेरेंट्स हॉल के अंदर बैठ चुके हैं और अब ये देखना दिलचस्प होगा कि बैठक के बाद रवि की क्या जो जिन चिंताओं को लेकर, जिन मुद्दों को लेकर तमाम पेरेंट्स इस स्कूल पे कई घंटों से यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे, अब वो उन।
जी। ठीक है, बिल्कुल सुमंत, बैठक चल रही है जैसा कि आपने बताया है और आप नजर बनाए रखें। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस अपडेट के लिए।